नवश्कार बुल्टिन लेकर मैं हूँ आपके साथ संदीप निरंजन सरकार खबरों करूख करेंगे उससे पहले एक नजार इस वक्त के सुर्खों पर राएपुर में डिप्तिसें वरुन साथ ने की पीसी विकास पराधिकरण की बैठक को लेकर की चर्चा योजना बनाकर हम काम करने की कही बाद वायपूर में पीसी कर उपुक्हे मंतिरे और उरुन साव ने दिया बयान कहा बीजेपी सरकार में सुरक्षा बलो ने सर्च ओपरेशन को दिया अंचाम मुस्तेधी से काम कर रहे हैं सुरक्षा बलो कोरवा में प्रधेश इस्तरिये श्रमिक समिलन कायोजन श्रम मंत्री लखनलाल दिवांगन नेकी शिर्का रिद्गराहियों की खाते में आंतरिक की गई राश्य चतिसगर प्रधेश में सर्वेक्षण अकारे शुरू रायपूर में किया गया रैपीड अस्सिस्मेंट सर्वे का शुभारम उद्ध्योग मंत्री लखनलाल दिवांगन रहे मौचो और रायपूर पुलिस ने पांच अंतराश्टे आरोपियों को किया गिरफतार आरोपियों इकल्से से चोरी की शकम परामत एंटी, क्राइम और सेरी टीम किसें उपकारवाई बस्तर की बहतरी के लिए जब से हमारी सरकार बनी है, योजना बनाकर हम काम कर रहे हैं, बस्तर के सुदूर अंचलों तक सरकार की योजनाओं को पहुचाने का काम क्या जा रहा है, नकसलियों से मुकाबला कर रहे हैं, लगातार नकसली उनमूलन के ख्षेतर में ठोस और जबूत कारवाई हमारी सुरक्षा बलके जवान कर रहे हैं, वहें दूसरी ओर बस्तर के नौजवान की प्रतिबा को निखारने और समारने के लिए ये सब जरूरी है। कल बस्तर विकास प्राधी करण की बैठक है, और बस्तर के तरक्की बस्तर की बहतरी के लिए जबसे हमारी सरकार बनी है, योजना बनाकर हम काम कर रहे हैं। कर रहे हैं। सुदूर छेत्रों में नकसलियों से मुकाबला कर रहे हैं। लगातार नकसल उन्मूलन के छेत्र में ठोस और मजबूत कारिवाहियां हमारे सुरक्षा बलके नौजवान कर रहे हैं। वहीं दूसरी और बस्तर के नौजवानों के प्रतीभा को निखारने के लिए, समारने के लिए। उन्हें विकास की मुख्यधारा में लाने के लिए बस्तर उलम्पिक का भी बहुत व्यापकतर पर आविजवन हो रहा है। बस्तर विकास प्राधिकरण की बैठर में निश्च्य दुरुप से बस्तर के सरवांजिन विकास की चर्चा होगी। बस्तर को आगे ले जाने का रोड में तयार होगा और हम प्रतिबद हैं बस्तर में सांती बहाली के लिए बस्तर के लोगों के जीवन में परिवर्तन लाने के लिए। मनिपूर घटना को लेकर राउल गांदी के बयान पर उपमुक्य मंतिर रोंसाव का बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा कि जब से हमारी सरकार बनी है नकसलवाद आतमकात के लिए पूरी परतिबदिता से काम कर रही है देश में शांती सरकार की प्रात्मिक्ता है व प्रतिबद्धता से काम कर रही है ताकि देश में सांती कायम हो तो मनिपूर भी हमारी केंद्र सरकार की प्रात्मिक्ता है कि वहां के लोग आपस में मिलजूल कर रहें सद्भावना से रहें और मनिपूर विकास की दिशा में आगे बढ़े भारत सरकार पुधान मंत्री मानी नरेंदर मोदी जी के नेत्रित में लगातार इस दिशा में ठोस प्रयास किये गए हैं आने वाले समय मोदी बस्तर विकास प्रादिकरन की बैठक को लेकर दीपक बैच के बयान का पलटवार करते हुए उकुमुक्य मंत्री अरुन साव ने कहा कि दीपक बैच के पार्टी की सरकार ने एक भी बैठक नहीं शेत्य प्रदेश और अदेश के विकास की बात होती है कॉंग्रिस नेताओं को पच्टी नहीं उनके पेट में दर्द होता है आप से कहना चाहता हूं जरा दीपक बैच से पूछे कि सर्गुजा विकास प्राधिकरन की बैठक उनकी सरकार ने कितनी बार किया था पास साल में एक भी बैठक सर्गुजा विकास प्राधिकरन की बुपेश बगेल की सरकार ने दीपक बैच के पारिटी की सरकार ने नहीं किया था और मैंने अभी आपको बस्तर के लिए हमने क्या क्या किया है यह मैंने आपके सामने गिनाया है और जब भी विकास की बात होती है कांग्रेश के नेताओं के पेट में धर्द होने लगता है हम बस्तर के विकास की योजना बनाने जा रहे हैं विकास की समिक्षा करने जा रहे हैं और दीपक बैच जी के पेट में धर्द होने लगा है तो जब भी जनता के हितका काम होता है छेत्र प्रदेश और देश के विकास की बात होती है कांग्रेश के नेताओं को पच्छती नहीं है उनके पेट में धर्द होने लगता है बस्तर में नक्सली मुटभेड में पांच नक्सलियों के मारे जाने पर उपमुक्य मंतिर अरुन साव का बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने बयान देते हुए कहा कि नारायनपूर जीले की सीमवर्थिक शेत्र में अभूजबान इलाके में एक कठीन सुदूशेत्र है यहाँ पर सर्च ऑपरेशन को हमारी सुरक्षा बलके जवानों ने अंजाम दिया है वहाँ पर कठनाईयों की कल्पना हम नहीं कर सकते कई किलोमीटर तक पैदल चलना वहाँ जाकर ऑपरेशन करना ऐसे कठीन परिस्थितियों में भी हमारी सुरक्षा बलके जवान बहादूर और मुस्तहदी के साथ काम कर रहे हैं जो सरहानिय है कांकेर और नरायणपूर जीले के सिमावर्ती छेत्र में अबूजमार के इलाके में कितना कठीन और धुरूच छेत्र है कि इस प्रकार से सर्च आपरेशन को हमारे सुरक्षा के जवानों ने अन्जाम दिया होगा सहज ही इसकी कल्पना कर सकते हैं कई किलोमेटर पैदल चलना वहाँ जाकर आपरेशन करना ऐसे कठीन परिस्तितियों में भी हमारे सुरक्षा बलके जवान बहादरी और मुस्तैदी से काम कर रहे हैं पांच नक्सली मुटभेड में मारे गए हैं यह सुरक्षा बलके जवानों के वीरता बहादरी और साहत का परिणाम है डबल इंजन की सरकार की इच्छा सक्ती का परिणाम है और हमारी प्रतिबधता को पूरा करने की दिशा में ठोस और मजबूत कदम है कि ऐसे सुदूर अंचल में पांच नक्सली मुटभेर में मारे गए हैं चतिसगाड शासन के वानेजी उद्वगोर श्रम मंत्री लखनलान दिवांगन की मुखे अतिति में कोर्भा शहर की प्रियदर्शनी इंद्रा स्टेडियम परिसर में प्रदेश इस्तरी श्रमी सम्मेलन का आयोजन की आगया सम्मेलन में चतिसगाड भवन और अन्य असंगटित कर्मकार राज्य सामाजिक सुरक्षा मंडल और श्रम कल्यान मंडल अंत्रगास 47 वेभेन योजनाओ के 85,026 श्रमिक इद्गराहियों को 46,60,53,993 रुपे डीबीटी के माध्यम से उनके बैंक खातों में सीधे अंत्रिक की गई श्रम मंत्री देवांगन ने कारेकरम को सम्मोदित करते वे कहा कि श्रम वीर हमारे प्रदेश की रीड की हट्टी है इनके निरंतर श्रम से ही हमारा राज्य प्रगतिशील है बारस सरकार की मैतोकांशी योजना प्रदार मंत्री आवास योजना 2.0 के अंतरगत रैपेट असिस्मेंट सर्वे का शुभारम किया कोर्बा में प्रदेश की उद्योग गाणिचे और श्रम वीर हमारे प्रदार मंत्री आवास योजना 2.0 के लिए चतिसगर प्रदेश में सर्विक्षण का कारे शुरू हो किया है इसके अंतरगत ऐसे शेहरी पात्र परिवार जिन्हें प्रदान मंत्री आवास योजना के पहले चरण में आवास नहीं मिल पाए थे उन्हें पक्का मकान उपलब कराए जाएगा राजीग गांधी ऑडिटोरियम टीपी नगर कोर्बा में आयोजेश शिविर के दोरान इसके अंतरगत ऐसे शेहरी पात्र परिवार जिन्हें प्रदान मंत्री आवास योजना के पहले चरण में आवास नहीं मिल पाए थे उन्हें पक्का मकान उपलब कराए जाएगा राजीग गांधी ऑडिटोरियम टीपी नगर कोर्बा में आयोजेश शिविर के दोरान उद्योग मंत्री रखनलाल देवांगन ने प्रदान मंत्री आवास योजना शेहरी 2.0 अंतरगत रैपिट असेस्मेंट सर्वे कारे का शुभारम किया है वाटसेप में डीपी लगाकर लाख रुपे की ठगी करने वाले पांच अंतरराश्टे आरोपी गिरफतार कर ली गए हैं अंटी क्राइम और साइबर यूनिट और सिविल लाइन टीम की भूम ही कर रही आरोपी की कवसे से चोरी की रखम 20 लाख रुपे और घट्टा से संबन्दित आठ मुबाइल फोन की रफतार बरामत कर लिए गए हैं जिसकी कुल कीमत 28 लाख रुपे बताई जा रही है शांपूर में शनिवार को धूम धाम से भगवान बिर्सामुंडा की 150 वी जयनती मनाई गई इस अफसर पर ग्राम की प्रमुक्जन उपस्तित रहे मुक्य अतिती की रूप में पिंकी गजेंदर राठो और सभापती तोकेश्व अरुनेताम सरपंच अतितियों ने भगवान बिर्सामुंडा के चलचितर पर माल्यारपन कर पूजाशना कर उनके संघर्ष के जीवन को याद किया है इस अफसर पर माकली जनपत पंचायस सभापती पिंकी गजेंदर राठो ने नशामुक्ति और स्वच्छता पर शपत दिलाई तो वही धमतरी के रहने वाली मजदूर पिता की बैडमिंटन प्लेयर बेटी रितिका धुरूप ने कभी नहीं सूचा था कि उसका अपने खेल के प्रती जुनू नेक दिन उसे मुख्यमंत्री से रूप रूप करवा देगा जब रितिका को मुबाइल पर वीडियो कॉल पर मुख्यमंत्री विष्ण देश साय का असने में चेहरा नजर आया तो उसे विश्वास नहीं हुआ कि उसकी बात प्रदेश की मुख्या से हो रही है मुख्यमंत्री साय ने रितिका से बात करते हुए उसके बैडमिंटन के हुनर को सराहा और उसका होसला बढ़ा है मुख्यमंत्री ने कहा कि आप इसी तरह अपने बैडमिंटन के हुनर को निखारिए खूब आगे बढ़िए और अपने माता-पिता के साथ पूरे चतिसगड़ का मान बढ़ाईए हम आपके साथ है आपको बैडमिंटन के लिए जो भी सहायता और सुविधाय चाहिए उससे हम देंगे समर्थन मुल्ले पर धान खरीदी यूजना के अंतरगत मुख्यमंत्री विश्नुदेव साह के द्वारा बालोच जिले के गुंडर दे ही विकासखंड के धान खरीदी केंद्र भाटा गाउं बी में धान खरीदी के कारे का विधिवा शुभारम किया गया धान खरीदी के पहले दिन मुख्यमंत्री साह की उपस्तिती में संपन धान खरीदी के कारे के शुभारम में शामिल होने का असर प्राप्थ होने पर इस दोरान मौजूद क्रिशकों ने इस पलक को अपने लिए अविस्मर्णिय पल बताते हुए इसकी सरहाना की इस अवसर पर धान की विक्री करने के लिए धान खरीदी केंद्रे पहुंचे ग्राम, मौगरी निवासी, क्रिशक खरीराम, साहूर ग्राम, भाटागाओ बी निवासी, क्रिशक उत्तम निशाद, मुख्यमंत्री के हातों से सम्मानित होने पर बहुत ही अभी भूत हुए हैं इन दोनों किसानों ने इस पल को अपने जीवन का सबसे यादगार और रोमांच कारी क्षण बताया प्रधार मंत्री आवास योजना 2.2 अंतरगत हित ग्राहिस सर्विक्षण कारीय से शुरू हो गया है इसके तैयत प्रधेश के शेहरी आवासी हीन का स्वयम का पका आवास होगा और उप मुख्य मंत्री अरुन साव ने मुगेली जीला मुख्याले से इत स्वामी आत्माना दिस्कूल से प्रधेश व्यापी सर्विक्षण कारे का शुभारम किया इससे पहले उन्होंने जीला मुख्याले मुगेली के वार्ड करमाग सोला में धनून निर्मलकर और सुजीत पतरस के घर पहुँचकर हित्गराही सर्विक्षण किया और पियम आवास के लिए उनका फॉर्म भरवाया उपमुख्य मंतिर अनूर्ट साब ने इत्गराही सर्विक्षण के शुभारम कारे को संबोरित करते वे कहा कि राष्ट्रे जन्जाती गौरव दिवस है गुरु नानक जयन्ती है देव दीपावली है और कार्थिक पूर्डिमा भी है और आज पहले चरण में आवास सेव मसाडब्रा में प्रधान मंत्री जन्मन योजना के तहत आवास इद्गराही भगवंतीन कुमार ने बताया कि वे काफी खुश हैं उन्हें अपने सपनों का पका मकान तयार होकर बिल गया और चिले के प्रभारी मंत्री ने उनके आवास का उधगाटन किया है उन्हें प्र आज की मुख्यधारा से जोडने और उन्हें आत्मिर्वर बनाने के लिए अनेक योजनाय संचालिक की हैं वहीं हिद्गराही बाल प्रसाद कुमार ने बताया कि पहले उनकी तूटी-फूटी घांस फूंस और मिटी की कच्ची जोपडी थी जिसमें उन्हें आय थी जंग जाते गौरादिवस के जिलाइस तरिये कारिकरम में मुख्यातिति के रोप में शामिल हुए हैं इस दौरान उन्होंने कमार बसाहट मसान डबरा पांचकर प्रधानमंतरी जन्मर योजना के तहत बने आवासों का पूजय अर्ष्मय करुदगा टन किया संसर्थ ब्रजमोहन अगरवाल ने सिक धर्म के संस्थाफक और पहले गुरू गुरू नानक देव जी के 555 वे प्रकाशपर पर समस्त चतिस ब्रवास्यों को बढ़ाई दी ब्रजमोहन अगरवाल राजधानी की कचहरी चोके स्थेग खाल्सा इस्कूल में आवजेत विशेश कारेकर में शामिल हुए उन्होंने गुरू गरंत साहिप के सामने मत्था टिक करा शिवाद लिया साथी अमृत रूपी शब की तर्थ सुना खबर आप तक पहुचा रहे हैं रायपूर से जहापर सांसर ब्रजमोहन अगरवाल ने सिक्धर्म के सनस्थापक और पहले गुरू गुरू नानक देव जी के 555 वे परकाशपर पर समझ 36 गरवास्यों को बढ़ाई और शुपकामनाई दी हैं इसके साथ बता दे कि ब्रजमोहन अगरवाल राजधानी के कचैरी चौकिस्तित खालसा स्कूल पहुचेते जहां पर विशेश कारेकरम कायोजन किया गया था और उसमें उन्होंने शिर्कत की है उन्होंने गुरुकरंत साइब के सामने मत्था ठेका और आशिवाद लिया साथी कहा कि अमरित रूपी शब्त कीरतंसुन के मन प्रफुल लिथ हुआ है प्रदेश के वनमंत्री केदारकश्यव जन्जाती गौरावदिवस के अफसर पर जगदलपूर में आयुजित विभेन कारेकरमों में शामिल हुए है जगदलपूर के PG College Ground में आयोजिस सभा को संबोधित करते हुए मंतरी किदार कश्चव ने प्रदेश वासियों को जंजातिय गौरावदिवस पर बधाई दी उन्होंने का कि 36 गड़ जंजातिय बहुल शेत्र वाला प्रदेश है इसलिए शेत्र में इस समागम का आयोचन सर्वथा प्रासंडीक है आधिवासी सांस्कृतिक परंप्रा और भगवान बिर्सा मुंडा की 150 वी चैनती पर उनके संघर्ष्टों को इस मृत्यों में संजोने के लिए मुंगेली जिले के लोर्मी विकासखंड के ग्राम खुडिया के शास्किय हाइस्कूल मैदान में जंजातिय गौलाव दिवस मनाए गया प्रधान मंत्री नरीदर मोधी ने बिहार के जमुई से वर्चूल माध्यम से कारिकरम को संबोधित किया और देश्वासियों को बधाए दिया और शुपकामनाई मी दिए खुडिया में आयूजी जिला इस्तरिय कारिकरम में मुख्यातिती की रूप में उप मुख्यमंत्री अरुन साव शामिल हुए तो ख़वर मचा रहे हैं आप तक लोर्मी से जहाँ पर आदिवासी सांस्कृतिक परंप्राव और भगवान बिर्समुंडा की एक सुपचासवी जहनती पर उनके संघर्षों को इस मुख्यमंत्री में संजोनी के लिए मुंगेली जिले की लोर्मी विकास खंट की ग्राम खुडिया में शास्किया स्कूल मैदार में जनजातिय गौरव दिवास मनाये गया मतादी की प्रधान मंतिरी नईद्रमोदी ने बिहार के जमुरी से वर्चुली माध्धम से कारिकरम को संबोदित किया था और उसके बाद सभी राज्जियों में ये मनाये गया सोतनतता संग्राम सेनानी आदिवासी जननायक धर्ती आवभगवान बिर्शा मुंड़ा के एक सुपचासवी जन जनती वर्ष के मौके पर जिले में जनजातिय गौरव दिवस कायोजन किया गया जिला मुक्यालने स्थित सर्व सामाज डॉक्टर भीमरा अम्बेडगर मंगली भवन में कारेकरम कायोजन किया गया इस अवसर पर प्रधान मंतिरी नर्जंदर मुदी बिहार राज्ये के जमुई से वर्चुले जुड़कर उन्होंने संबोधित किया उन्होंने बिर्चा मुंड़ा के सवतंतिता संग्राम में निभाई गई एतियासिक भूमिगा और उनकी प्रेणादायक विरासत कवलिक करते हुई कहा कि भगवान बिर्चा मुंड़ा आज भी हमारे समाज में एक आस्था के प्रतिक बने हुए है प्रधान मंत्री मोधी ने भगवान बिर्चा मुंड़ा के समान में एक समारक सिक्का और विशेज डाक्टिकट भी चारी किया साथी सफसर पर प्रधान मंत्री द्वारा 6,640 करोड पे से अधिक की विकास पर योजनाव काउट खाटर और शिला नियास भी किया गया राज़ानी राइपुर में अपरात पर अंकुष्य लगाने के लिए वरिष्ट पुलिस अधिक्षक के दिशा निर्देश पर लगातार कारवाई की जा रही है और इसी कड़ी में अभियान के तहट पुरारी बस्तित हानक्षेतर पुलिस के कारे से अवैद रूप से चाकू रख चाकू बाज को गिरफतार करने में सफलता हासिल की है और उपिवी कब्जे से एक लोहे का चाकू भी चर्थ किया गया पुलिस महानिरिक्षक अमरेश मिश्रा के दिशा निर्देश पर वरिस्ट पुलिस अदिक्षक संतोष सिंग के मारताशन में विदान सभा अंतरगत जुआ खेलनी की सूशना मिली पुलीस अदिक्षक कीरतन राठोर नगर पुलीस अदिक्षक विदान सभा के नंदन नायक के नित्रत में टीम तयार की गई और बताएं जगह पर घेराबंदी कर जुआ खेल रहे है आरोपियों को गिरफ्तार करने में सफलता मिली आरोपियों खिला जुआ एक के तहर अपराग पंजीवत कर लिया गया है रायगर थाना जूटमिल में किशोर बालिका द्वारा जूटमिल के कमलेश सोनी पर शारी रिक्षोशन का आरोप लगाते हुए आविदन देकर रिपोर्ट दर्च कराई गई है पीडिता ने बताया कि आरोपिय ने उसे शाधी का वादा करके शारी रिक्षोशन किया थाना प्रभारे निरिक्षक मोहन भारतवाज ने मामले को गंभीरता से लेते हुए त्वरित कारवाई कर आरोपि को गिरफतार कर नियाई ख्रिमान पर भेज दिया है बसना अनुविभागिय अधिकारी मनोज खाने के निर्देशन में कल देर रात बसना के ग्राम अंकोरी में विशाल गजिंद्र और जगदिश सिदार के घर में 489 और 400 कटाधान के अवैद भंडारन पर सक्ति परत्ते वे 889 कटाधान जब कर ने च्हा पमारी कर दस्तावेज मांगा गया लेकिन परियाप्त दस्तावेज प्रस्तूत करने में असमर्थ रहे इस मामले में प्रशासन द्वारा धान को जब्द कर मंडी अधीनियम के तहट कारवाई कर जब्द कर लिया गया था मासनुस से आपको ख़वर बता रहें जहाँ पर बसना अनुविभागी है अधिकारी मनोज खांडी के निर्देशन में देर रात बसना की ग्राम अंकोरी में विसार, गज़ेंद्र और जग्दी सिदार के घर छापा मारा गया जिसमें 489 और 400 कटा धान के अधाय धंडारन पर सक्ति बरते हुए कोल 889 कटा धान चब्द कर लिए गये हैं और मंडी अधीनियम के तहट कारवाई की जा रही है तो जानकरी जैसे मेरे को तुझा उसके अधार पे मैं अपने टीम के साथ में वहां जाके अंकोरी में जाज किया तो गजेंद्र विशाल के गहर से चार सव न्यासी कट्टा बरामा हुए गळान और सेम जाके वह क्या होते हैं कि जैक्डी हां मस्थी के अंदर में चेक किया जाके चार सव कट्टा धान पगड़ में अधान सेम दोनों एब उड़ी पुरी था जगदी बीशाल दोरह भी थाए जगदी इस इजार दोरह भी दाम बंडारान के वैसे सब्सक्राइब कर्वाई के लिए मंदी विभाप मंदी सचीव को दे दिया है कर्वाई के लिए और बल्टिन मेरे साथ इतना ही दीजे जाज़त नमस्कार